तो आपने कुछ इस तरह के water sensing दिए मार्केट में देखे होंगे जिसमें हल्का सा पानी डालते ही ये दिए जल पड़ते हैं। तो ये दिए कैसे जलते हैं, इसके पीछे की साइंस आज हम इस video में देखेंगे। तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन को दबा दें।
तो हम यहाँ पे लेके आए हैं water sensing diya और अब इस दिए को ओपन करके देखेंगे कि इसके अंदर क्या है जिसकी वजह से ये जलता है।
Wow.
आप इसके अंदर पानी डाल के भी इसको जला सकते हैं और यहाँ पे ऐसे इसको टच करके भी इसको जला सकते हैं। तो चलिए इसको खोलते हैं और समझते हैं इसके पीछे की साइंस कि ये कैसे काम करता है। तो अब हम इस दिए को ओपन करते हैं। तो ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, तो अब हम इसको यहाँ से खोलेंगे और इसको रख लेते हैं साइड में। सबसे पहले जो हमें दिखता है यहाँ पे वो है दिए का बेस, जिसको हाउसिंग भी कह सकते हैं। और ये हाउसिंग इसके अंदर कुछ नहीं है, जैसे एक प्लास्टिक की हाउसिंग है जो इसको बेस प्रोवाइड करती है और साथ प्रोटेक्ट भी करती है। और उसके साथ में हमें यहाँ पे ये रिजर्वायर मिलता है जिसके अंदर हम पानी को रख सकते हैं, जिससे इन दोनों कनेक्टरों के बीच में पानी आता है और ये हमारा लाइट है वो जलती है। यहाँ पे एक एलईडी लाइट है और एलईडी लाइट को 3 बटन सेल के साथ जोड़ा हुआ है। साथ में लगाया है एक रजिस्टर और सेंस करने के लिए यहाँ पे लगा रखा है NPN transistor. आप यहाँ पे भी टच करके अपने एलईडी को ग्लो कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम समझते हैं इसके पीछे की साइंस।
यहाँ पे आप चित्र में दिखाए अनुसार समझ सकते हैं कि हमने यहाँ पे एक 3 वोल्ट की बैटरी का यूज़ किया हुआ है, जिसके पॉजिटिव साइड में एलईडी की पॉजिटिव लेग कनेक्ट करी हुई है और इसकी नेगेटिव साइड में हमने BC547 यानी कि NPN transistor के एमीटर लेग को कनेक्ट किया हुआ है। एलईडी के पॉजिटिव लेग के साथ हमने एक 500 किलो ओम का रेजिस्टेंस भी कनेक्ट किया हुआ है, जिसको हमने BC547 के NPN transistor के बेस के साथ कनेक्ट कर दिया है। और इसके बेस के साथ हमने जो 2 स्क्रू लगा रखे हैं उसके एक पॉइंट को कनेक्ट कर रखा है। दूसरे स्क्रू को हमने एमीटर के साथ कनेक्ट कर रखा है और एलईडी का जो नेगेटिव सिरा है उसको हमने कलेक्टर के साथ कनेक्ट कर रखा है। तो ये था एक बेसिक सा सर्किट जिसके ऊपर काम करता है हमारा water sensing diya. यहाँ पे हमने सिमुलेशन के लिए एक सर्किट बना रखा है और पानी की जगह हमने एक स्विच को यूज़ कर रखा है। तो यहाँ पे जैसे ही हम स्विच को ऑन करते हैं हमारा एलईडी ग्लो करना शुरू कर देता है और जैसे ही स्विच को बंद कर देते हैं हमारा एलईडी ऑफ हो जाता है। फिर से स्विच को ऑन करने पे हमारा एलईडी ग्लो करना शुरू कर देता है। तो कुछ ऐसे ही हमारा water sensing diya काम करता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करें। हमें कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको कौन कौन सी और वीडियो चाहिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। Thank you and have a nice day.